Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, हम इस ड्रेस की मैचिंग पगड़ी बनाएँगे। ये ड्रेस मैंने आपको लास्ट वीडियो में सिखाई है, बहुत ही सुंदर ये ड्रेस बनकर के तैयार हुई है। इसकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो पहले आप जा करके ये ड्रेस को बना लें। और आज की वीडियो में जो हम पगड़ी सिखाने जा रही हैं, देखिए वो बनाऊँगी मैं तीन नंबर कान्हा जी के लिए। ड्रेस जो हमारी है वो दो नंबर को भी आ जाएगी, थोड़ा सा छोटा घेरा अगर बनाएँगे आप, और तीन नंबर चार नंबर को भी आ जाएगी। तो तीनों साइज को आप इस ड्रेस को पहना सकते हैं, क्योंकि जो देखिए इसका डायामीटर है वो यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ तो ये साढ़े सात इंच का है। तो हम दो नंबर के लिए छः इंच का डायामीटर कट करते हैं, छः से साढ़े छः तक, और तीन नंबर के लिए सात साढ़े सात, और चार नंबर के लिए आठ से साढ़े आठ। तो आठ नंबर को थोड़ा सा छोटा घेरा आएगा। अब ड्रेस आप जा करके बना लें, उसके बाद हम बनाएँगे पगड़ी। तो सबसे पहले देखिए पगड़ी के लिए हम इस तरह से देखिए हमें गत्ते का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है जो फ्लेक्सिबल है, देखिए ना ज़्यादा हार्ड है ये। और इसकी लंबाई ली है मैंने यहाँ पर, ये देखिए इसको मुझे लेना है पौने चार इंच। ये चार इंच है तो मैं यहाँ से कट करूँगी इसको। देखिए दो नंबर के लिए आप यहाँ पर लेंगे सवा तीन इंच, और तीन नंबर के लिए पौने चार इंच, और चार नंबर के लिए सवा चार इंच। ये हमें यहाँ से लंबाई लेनी है। अब जो इसकी हाइट लेनी है वो देखिए, दो नंबर के लिए हम लेंगे डेढ़ इंच, और तीन नंबर और चार नंबर के लिए हम पौने दो इंच लेंगे। आप तीन नंबर के लिए डेढ़ इंच भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी रहती है, छोटी नहीं रहती है कान्हा जी को। बाकी पौने दो ले लें तो वो भी ज़्यादा बेटर है। तीन और चार नंबर के लिए पौने दो। अब ये हमने लंबाई चौड़ाई में जैसे कि एक पीस को कट कर लिया, इस पीस को फिर हम देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके नीचे की साइड यहाँ से गोलाई कर देंगे। और गोलाई करने के बाद मैंने इसके ऊपर देखिए अस्तर का कपड़ा चिपका दिया है पहले से ही, क्योंकि इसे सूखने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब यहाँ पे देखिए नीचे का जो ये है पोर्शन एक इंच का, ये मैंने छोड़ दिया है, ऊपर का यहाँ पर छोड़ करके बीच में एक लाइन लगा दी। और लाइन लगाने के बाद जहाँ से हमने लाइन लगाई है इसको हम ऐसे देखिए फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पे हमें स्ट्रिप कट करनी है। स्ट्रिप कट करने के बाद अब इसको देखिए हमें फोल्ड करना है। ये साइड हम अंदर रखेंगे और यहाँ से इसको ऐसे फोल्ड करके हॉट ग्लू की हेल्प से मैं इसको देखिए यहाँ पर ऐसे चिपका दूँगी। यहाँ से चिपकाने के बाद फिर ऊपर से जो स्ट्रिप है इनको हमें पेस्ट करना है। तो देखिए कैसे करना है, पहले यहाँ से जब चिपका देंगे तो ऊपर से ये स्ट्रिप को हम ऐसे देखिए एक बार इधर से एक बार इधर से ऐसे फोल्ड करके एक दूसरे के ऊपर चिपका देंगे। तो इसको चिपकाने के बाद फिर हम बनाएँगे देखिए बूटी। तो बूटी के लिए यहाँ पर देखिए मैंने ये लेस ले ली है, छोटा सा लेस का पीस बचा हुआ है। तो यहाँ से मैं पहले इसमें से देखिए चौकोर पीस ऐसे करके यहाँ से कट करूंगी। अब चौकोर पीस देखिए मैंने कट कर लिया है और इसका मेजरमेंट आपको बता देती हूँ। ये चौड़ाई है हमारी लेस की दो इंच और देखिए यहाँ से भी दो इंच, दो बाई दो का हमारा ये पीस है। इससे हमें बूटी बनानी है। तो यहाँ से देखिए पहले इसको ऐसे फोल्ड करना है और फिर इसको एक बार फिर से फोल्ड कर देना है। तो देखिए कुछ इस तरह की ये बूटी बन जाएगी। यहाँ से हम हॉट ग्लू से इसको चिपका देंगे तो अच्छे से चिपक जाएगी। इस तरह से मैं दो या तीन बूटी यहाँ पर बना करके रख लूंगी।
अब बूटी के बाद मैं बनाऊँगी कलगी। तो कलगी के लिए यहाँ पर नेट की पट्टी को कट कर लिया है मैंने और इसका मेज़रमेंट है, देखिए यहाँ पर ये है साढ़े तीन से थोड़ी सी ज़्यादा है। मैं इसको तीन इंच चौड़ाई में लूँगी, थोड़ी ज़्यादा चौड़ी है ये। और यहाँ पर देखिए लंबाई में लेना है हमें इसको सत्रह इंच मैंने इसको लिया है। ये लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग कितनी भी ले सकते हैं, पंद्रह ले सकते हैं, सत्रह ले सकते हैं, बीस ले सकते हैं, जितनी गहरी आपको कलगी बनानी हो। अब जब मैं इस पट्टी को थोड़ा सा देखिए छोटा कर लूँगी, छोटा करने के बाद यहाँ से इसको फोल्ड करके इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। अदरवाइज़ अगर आप सिलाई नहीं लगा रहे हैं तो ऐसे देखिए बिना सिलाई के भी इसको पट्टी को मिलाते जाएँ और इसमें इस तरह से प्लेट बनाते जाएँ। तो कलगी ऐसे हमारी बनेगी और फिर हम इसको स्टिच करेंगे। स्टिच कैसे करना है देखिए यहाँ पर जब हमने सारी प्लेट को बना लिया है उसके बाद हम नीडल को लेंगे और नीचे से ऐसे डाल देंगे। नेट में बहुत अच्छे से नीडल निकल जाती है और फिर इसको लपेट देंगे ऐसे तीन चार बार और फिर एक बार इधर से निकालेंगे और फिर इस धागे को देखिए ऐसे ऊपर की तरफ़ लेकर आएँगे और फिर एक बार फिर से निकाल देंगे। और फिर यहाँ पे हम नोट लगा देंगे, दो बार नोट लगाएँगे जिससे कि ये अच्छे से पक्का हो जाएगा और फिर यहाँ पर धागे को हम कट कर देंगे। इस तरह देखिए ये कलगी बन गई है और यहाँ पर हमने ये बूटियाँ बनाई हैं और फिर देखिए इसको हमने स्ट्रिप को कवर कर लिया है। इसकी वीडियो थोड़ा सा मेरे से मिस हो गई थी तो मैं आपको लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। आप जा करके उस वीडियो को देख लीजिएगा, बेस बनाने की वीडियो है कि कैसे हमने इसको पगड़ी को पूरा कवर किया है। अब हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो देखिए साइड में एक कलगी को ऐसे लगा देना है, इस कलगी को ग्लू लगा करके यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अब देखिए इसको साइड में से थोड़ा सा ग्लू लगा करके यहाँ से भी हमें इस तरह से देखिए चिपका देना है। और फिर उसके बाद लगानी है मुझे तीन बूटी, ये जो मैंने बनाई है, देखिए एक मैं यहाँ पर लगाऊँगी, इनके पीछे देखिए ग्लू लगा देंगे यहाँ हाफ़ पोर्शन तक, एक यहाँ पर लगा देंगे, एक यहाँ पर और एक लगा देंगे इधर की साइड। अब तीनों बूटी को लगाने के बाद देखिए मैंने बूटी को नीचे से थोड़ा सा कट कर दिया है क्योंकि मुझे ये ज़्यादा बड़ी लग रही थी तो मैंने थोड़ा थोड़ा पोर्शन हटा दिया है। अब इसके बाद मुझे लगानी है पॉलन तो देखिए मैं यहाँ पर ऐसे ग्लू लगा करके ये जो देखिए मैंने रेड कलर की पॉलन ये ड्रेस में भी लगाई हुई है इनको, यहाँ पे देखिए इस तरह से पेस्ट कर देंगे। और फिर इसके बाद लेना है मुझे एक पैच, देखिए लेस में से ये जो लेस हमने ड्रेस में लगाई थी इसका मैंने पैच कट कर लिया, इसको लगा दूँगी मैं यहाँ पर। और फिर जो नीचे की साइड है यहाँ पर रेड स्टोन से इसको हम कवर कर देंगे पगड़ी को यहाँ से यहाँ तक। देखिएगा फ्रेंड्स, फाइनली हमारी पगड़ी हो गई है बिल्कुल कंप्लीट, बहुत ही सुंदर बनी है ये देखिएगा। अब मैं आपको कान्हा जी को ये ड्रेस पहना करके दिखाऊँगी। देखिए ये है ड्रेस और ये चोली और यहाँ पर ये इसकी प्यारी सी पगड़ी। तो देखिए मैं यहाँ पर चार नंबर काना को लेकर आ, आ गई हूँ क्योंकि तीन नंबर काना मेरे पास नहीं है। तो इनको मैं पहले देखिए यहाँ से ऐसे चोली डाल दूँगी और चोली को पीछे हम बाँध देंगे। देखिए पगड़ी इनको थोड़ी सी छोटी आएगी क्योंकि मैंने पगड़ी आपको जो बनाई है इस वीडियो में वो तीन नंबर की बनाई है। बाकी मैंने मेज़रमेंट आपको दो तीन चार तीनों नंबर का बता दिया है। अब यहाँ पर देखिए इनको हम पहनाएँगे ये घेरा।
इस तरह से नीचे से यहाँ से ऐसे हाथों के नीचे से डाल देंगे। बहुत ही सुंदर ड्रेस है और फिर यहाँ पर लगा देंगे एक नॉट, इनको बाँध देंगे ऐसे यहाँ से। और देखिए थोड़ा सा लूज बांधिएगा, हमारे कान्हा जी को टाइट नहीं आना चाहिए। और फिर देखिए इनको लगानी है पगड़ी। थोड़ी सी छोटी है क्योंकि साइज़ तीन नंबर का है तो थोड़ा सा आपको लुक का पता चल जाएगा किस तरह का लुक आया है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमारी ये पगड़ी और ड्रेस बहुत ही सुंदर है। तो आप भी बना करके ज़रूर देखिएगा और कैसी लगी आपको ड्रेस और पगड़ी बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए राधे राधे।